तो नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर से हाजिर हूं एक Epson ब्रांड के न्यू मॉडल को लेकर। दोस्तों स्वागत है आप सभी का Mr. Creative Devang चैनल पे। मेरा नाम है देवांग, आप देख रहे हैं Mr. Creative Devang. दोस्तों इस मॉडल का नाम है Epson L5190 WiFi all in one ink tank printer है। ये बहुत ही बेस्ट प्रिंटर है। इसमें प्रिंट, स्कैन, कॉपी तीनों का फंक्शंस अवेलेबल है। अगर आप इसके बारे में पहले से जानते हैं तो ठीक है, अगर नहीं जानते हैं तो पूरा वीडियो ज़रूर देखें बिना स्किप किए। तो ये प्रिंटर का हम लोग करने वाले हैं और देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या क्या निकलता है। तब तक के लिए इसके कुछ बेसिक डिटेल्स इसकी जान लेते हैं। ये है एक Epson का L5190 printer जिसमें प्रिंट, स्कैन, कॉपी तीनों के ऑप्शन अवेलेबल हैं। इससे आप फैक्स भी कर सकते हैं फ्रेंड्स। और ये वाईफाई कनेक्ट है, बहुत ही बेस्ट प्रिंटर है। डबल ऑटोमेटिक ये स्कैन कर लेता है, ऑटोमेटिक इसमें फंक्शन सारे दिए गए हैं। वाईफाई प्रिंटर है और एक बेस्ट प्रिंटर है आपके ऑफिस, आपके होम और आपके फ़ोटो स्टूडियो के लिए। दोस्तों ऐसे ही मैंने कई सारे प्रिंटर्स रिव्यू किए हैं, मैंने कई सारे प्रिंटर्स के बारे में आपको बताया है। हमारे चैनल पर विजिट कीजिए। L5190 का भी वीडियो पड़ा है, लेकिन वो फुल्ली अनबॉक्स वीडियो नहीं था, इसलिए मैंने इस प्रिंट इस वीडियो को दोबारा बनाया है। दोस्तों उस वीडियो को भी बहुत ज़्यादा प्यार दिया है लोगों ने, बहुत ज़्यादा लाइक, बहुत ज़्यादा कमेंट आए हैं, सवाल आए हैं उस प्रिंटर पे। तो मैंने सोचा कि इस प्रिंटर के लिए एक और वीडियो बना दी जाए। तो दोस्तों इस इसमें आप रेगुलर यूज़ कर सकते हैं इस प्रिंटर को होम और स्मॉल ऑफिस और फ़ोटो स्टूडियो में। और मैंने कई सारे वीडियो बनाए हैं जो कि आप मिनी लैब भी ओपन कर सकते हैं उन प्रिंटर से। तो चलिए करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या निकलता है। उससे पहले मैं आपको इस प्रिंटर की हाइट बता देता हूं। तो 23.5 सेंटीमीटर इसकी हाइट है और इसकी जो लंबाई है और मतलब जो चौड़ाई है इसकी वो 34.5 सेंटीमीटर होने वाली है। ये एक कनेक्टिविटी अगर इसकी बात करें तो ये वाईफाई से कनेक्ट है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और अनबॉक्स करते ही या करने से पहले मैं ये बता देता हूँ कि इस प्रिंटर के अंदर क्या-क्या निकलता है। तो सबसे पहले प्रिंटर है हमारा, उसके बाद पावर केबल, यूएसबी केबल और यहाँ पे सीडी निकलती है और कुछ मैनुअल्स पेपर भी निकलते हैं और साथ ही एक सेट आपको इंक का दिया जाता है। इस प्रिंटर के अगर वेट की बात करूँ तो 4 से 5 किलो का इसका वेट होता है, जो कि नॉर्मल प्रिंटर का होना चाहिए और बेस्ट प्रिंटर भी इसी वेट के आते हैं। जैसे मैंने Epson L805 और 850 और Epson L 1300 का रिव्यू किया है, उस पर भी बहुत सारे लोगों का प्यार मिला है। लोग काफ़ी से लोग हैं वो फ़ोटो को प्रिंट करते हैं तो उनको प्रॉब्लम आती है, फ़ोटो उनका क्लियर नहीं आता है। तो उसके लिए मैं वीडियो नेक्स्ट लाने वाला हूँ, इसके जस्ट बाद आएगी। अगर आप ये वीडियो अब देख रहे हैं तो हो सकता है वो वीडियो आ गई हो। चैनल पर विजिट कीजिए। आपके पास कोई सा भी प्रिंटर हो, अगर उस पर फ़ोटो प्रिंट करने पे क्लियर नहीं आ रही है तो आप एक बार देख लीजिए ये सेटिंग, आपको ज़रूर से ज़रूर मज़ा आने वाला है।
और दोस्तों इसमें मैनुअल्स वगैरह सारे कुछ निकलते हैं, जैसे कि मैंने आपको बता दिया। इसमें एक डिस्प्ले भी दी जाती है जिसमें आप अपना जो आप प्रिंट कर रहे हैं एक फ़ोटो को, इमेज को, वो भी आप देख सकते हैं। इसमें आप सीडी कार्ड लगा सकते हैं और सारे ऑप्शंस भी इसमें अवेलेबल हैं। इसमें दोस्तों जो डिस्प्ले दी गई है उसी के साइड में एक पावर ऑन ऑफ का बटन दिया गया है। अगर आप कमेंट करेंगे तो इसके इसको हम टेस्ट भी करके एक वीडियो बनवा देंगे। दोस्तों बनवा देंगे का मतलब ये वीडियो भेजी है मेरी एक फ्रेंड ने, उसने लिया है अभी अभी इप्सन का L5190 printer, तो उन्हें वीडियो बना के भेज दी है हमारे पास। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि ये वाली जो प्रिंटर है इसको आप फ़ोटो स्टूडियो में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो मैंने Epson L805 और Epson L1300 की वीडियो मैंने बना दी है, उस प्रिंटर से Best Printer शायद आपको मिले, क्योंकि वो प्रिंटर बहुत ही Best Printer है। डिस्क्रिप्शन में उन वीडियो का लिंक दिया गया है, आप वहां से देख सकते हैं। और वो प्रिंटर कुछ ऐसे प्रिंटर हैं जिनमें से आप मिनी लैब खोल सकते हैं और उससे कई सारे बिजनेस हो सकते हैं। मैंने बिजनेस आइडिया की भी वीडियो बनाई है कि Epson L805 printer से आप कौन-कौन से बिजनेस कर सकते हैं। दोस्तों एक प्रिंटर लेने के बाद आप सिर्फ फ़ोटो ही निकालें तो नहीं हो सकता ऐसा, उसमें सीडी प्रिंटिंग, Epson L805 में सीडी प्रिंटिंग वगैरह और टी शर्ट प्रिंटिंग भी आप कर सकते हैं। कई सारे मैंने बिजनेस मॉडल्स में बताए हैं। फिलहाल आते हैं इस प्रिंटर पर, तो इसमें आप प्रिंट स्कैन कॉपी कर सकते हैं। दोस्तों फ़ोटो इसमें भी बहुत अच्छे निकलते हैं, बॉर्डरलेस फ़ोटो इसमें निकलते हैं, जिनसे आप अपने मिनी फ़ोटो स्टूडियो को चालू कर सकते हैं। हालांकि बहुत ही Best Printer है ये। मैंने इसको जब मैंने इसको टेस्ट करवाया है तो बहुत ही अच्छा उसने दिया है, लेकिन उसका वीडियो उसने नहीं बना के भेजा है। अगर आपका रिक्वायरमेंट रहा तो इसकी वीडियो वीडियो मैं ज़रूर बनवाऊंगा। तो सबसे मेन बात तो इसमें ये लगी कि इसमें प्रिंट स्कैन कॉपी तीनों हैं और ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट्स फीडर भी इसमें दिया गया है, मतलब आधार कार्ड का पेपर डबल निकालने की ज़रूरत नहीं है। यूएसबी से भी कनेक्ट हो जाता है, वाईफाई वाईफाई डायरेक्ट से भी कनेक्ट हो जाता है ये प्रिंटर, जो कि बहुत ही अच्छा है। तैंतीस black and white page per minute और पंद्रह कलर पेज पर मिनट का आउटपुट देता है ये प्रिंटर। बॉर्डरलेस फ़ोटो प्रिंटिंग करता है, जो कि आपके फ़ोटो स्टूडियो के लिए, जो कि आपके होम ऑफिस के लिए बेस्ट रहेगा। सियान, मेजेंटा, ब्लैक, येलो चार कलर की सिर्फ इंक पड़ती हैं, यानी इसमें सिक्स इंक टेक्नोलॉजी नहीं दी गई है। वन ईयर वारंटी है, तीस हज़ार प्रिंट वारंटी है। तो चलिए मिलते हैं ऐसी ही धमाकेदार मसालेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।